हेलो बच्चों, क्लास सेकेंड, आपका ये दूसरा वीडियो दूसरे लेसन का है। इसमें देखिए आपका जो है प्रश्न उत्तर है। पहला प्रश्न क्या है, बच्चे कहाँ खेल रहे थे? बच्चे सड़क के किनारे पार्क में खेल रहे थे। दूसरा है, पार्क में जो व्यक्ति आया उसका पहनावा कैसा था? वे सिर पर टोपी, चूड़ीदार पैजामा, सफ़ेद कुर्ता, कुर्ते के ऊपर बंडी पहने थे। बंडी के ऊपर लाल गुलाब लगा हुआ था। ये आपका दूसरा पूरा हो गया। तीसरा क्वेश्चन है, बच्चे क्यों खुश थे? बच्चे इसलिए खुश थे क्योंकि वे सज्जन उनके साथ खेल रहे थे। अब देखिए चौथा आपका है, बूढ़े व्यक्ति ने बच्चों को क्या बताया? बूढ़े व्यक्ति ने बताया कि हमारे देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। अब पांचवा क्वेश्चन है, चाचा नेहरू को क्या अच्छा लगता था? चाचा नेहरू को बच्चों का साथ और गुलाब का फूल बहुत अच्छा लगता था। दूसरा क्वेश्चन है, रिक्त स्थान भरो। मोटर गाड़ी से एक यहाँ आप सज्जन उतरे भरेंगे। बंडी के ऊपर लाल गुलाब लगा हुआ था। वे गाड़ी से उतरकर बच्चों के साथ खेलने लगे। वे अपनी वे अपनी मोटर गाड़ी में बैठकर चले गए। एक बूढ़े व्यक्ति ने बच्चों को बताया, ये हमारे देश के प्रधानमंत्री जवा, पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। बच्चे इन्हें प्यार से चाचा कहते हैं। सभी बच्चे खुशी से उछल पड़े। इस तरह आपको यहाँ बीच में भरना है। इसके बाद किसने किससे कहा? ये हमारे, देखिए इसमें दिया है पहला, ये हमारे देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। किसने किससे कहा आपको पूछ रहा है। यहाँ पे बूढ़े व्यक्ति ने बच्चों से कहा, हमारे प्यारे चाचा हमसे मिलने कब आएंगे? यहाँ ये बच्चों ने बूढ़े व्यक्ति से पूछा। अब देखिए ये आपका है, निम्नलिखित शब्दों में से संज्ञा और सर्वनाम शब्द अलग अलग करके लिखने हैं। इसमें देखिए क्या है, का का। पहले आप संज्ञा में आप भरेंगे पार्क, व्यक्ति, गुलाब, बूढ़ा, पहनावा। फिर सर्वनाम शब्द लिखेंगे, सर्वनाम लिखेंगे, उसके नीचे लिखेंगे कुछ, वह, हमारे, उनमें। फिर संज्ञा लिखेंगे बच्चे, सड़क, गाड़ी, टोपी, कुर्ता। सर्वनाम में जिनका, वे, अपनी, तुम्हारा। इस तरह इनमें से आपको छांट के लिखना है। जो ये नीचे दिया है इसी कॉलम में आपको हमने बताया उसी तरह लिखना है।
अब आपका खा है, फूल का नाम बताइए और इस फूल के बारे में तीन वाक्य लिखिए। पहला, गुलाब का रंग लाल होता है। दूसरा, इसकी सुगंध मन को लुभाती है। तीसरा, गुलाब के गुलकंद आदि अनेक दवाइयाँ बनती हैं। अब ये आपका जो है पार्ट लेसन दूसरा भी ख़त्म हुआ। आपको ये जो है याद करना है, याद करके धन्यवाद।